हेलो बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर के आए हैं, aate ke laddu. तो चलिए aate ke laddu banana स्टार्ट करते हैं। साथियों, aate ke laddu बनाने के लिए हमने ये कुछ सामग्री ली है। ये देखिए, इसमें हम कुछ बादाम लिए हैं, कुछ काजू लिए हैं, ये पिस्ते लिए थे, पिस्ते के अंदर के वो निकाल लिए हैं गूदे। ये हमने मूंगफली के दाने इतने लिए हैं और ये इलायची के दाने लिए हैं। ये देखिए, इतनी सामग्री ये साथियों हम स्टार्टिंग में लेंगे और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। सर्दियों में इनको बनाया जाता है। सर्दियों में एक तिलवा का त्यौहार होता है, उस दिन जो है ये बनते हैं और हम उसी के उपलक्ष्य में बनाएंगे। और वैसे भी आप सर्दियों में अगर त्यौहार नहीं मनाते हैं तब भी आप इसको बना करके खा सकते हैं। और ये सर्दियों में गर्म होते हैं और बहुत ही फ़ायदा करते हैं। फाइबर भी इसमें मिल जाता है, पेट के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसको बनाने के लिए साथियों हमने ये गुड़ लिया है, ये करीब 200 ग्राम हमने गुड़ लिया है और ये अच्छा वाला गुड़ है। आप जब भी बनाएं तो अच्छा वाला गुड़ लें, साफ़ हो, और यदि बहुत अच्छा नहीं है तो तब भी काम चल जाएगा। मैं अभी आपको आगे बताऊंगा इसको साफ़ करने का तरीका, कैसे इसको साफ़ करते हैं। ये हमने साथियों सौंठ ली थी, उसको मैंने पीस लिया है। ये सौंठ करीब 100 ग्राम के आसपास है। सौंठ ज़रूर डालें, इसका टेस्ट ही अलग होता है। ये मैंने कुछ मखाने लिए हैं, ये मखाने भी हम इसमें इस्तेमाल करेंगे साथियों। इसमें बहुत सी सामग्री पड़ती है। और ये देखिए मैंने देसी घी लिया है, ये मेरे पास गाय का घी था, ये करीब 50 ग्राम के आसपास घी है, ये घी हमने लिया है। और ये देखिए साथियों, मैंने 500 ग्राम गेहूं का मल्टीग्रेन आटा है ये साथियों, ये गेहूं का मल्टीग्रेन आटा हमने 500 ग्राम लिया है। साफ है, अच्छा है। और इसको बनाने के लिए कुछ हमने ये इसके दाने लिए हैं तिल के। ये बहुत अच्छा साफ वाला तिल है, बढ़िया तिल है। आप साथियों गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई चढ़ा देंगे गैस पे। अब इसका प्रोसेस आगे शुरू करते हैं। मूंगफली के दाने जो हमने लिए थे साथियों, इनको हम रोस्ट कर लेंगे। कढ़ाई में कुछ नहीं डालेंगे, ऐसे ही रोस्ट करेंगे इसको। इसको इस तरीके से देखिए चलाते रहेंगे और ये रोस्ट हो जाएंगे। ये गैस की फ्लेम साथियों कम रखें, नहीं तो आपकी कढ़ाई जल जाएगी। गैस कम ही रखनी है। मूंगफली के दाने भुन गए हैं, इसी तरीके से मखाने भून लेंगे, ये भी कुरकुरे कर लेंगे।
थोड़ा सा चलाएंगे, मखाने भुन जाएंगे। एक बार चेक भी कर लेंगे इनको कि पक गए हैं नहीं पक गए हैं तोड़ करके। वैसे जब आप कढ़ाई से निकालेंगे, ये एक टिप्स है, ये ध्यान रखिएगा, कढ़ाई से जब निकालेंगे थोड़ा सा ये ठंडे होंगे तभी ये कुरकुरे होंगे। इसमें साथियों जो हमने काजू लिए थे वो भी डाल लेंगे, काजू भी भून लेंगे, थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे इसी में। और जो मूंगफली के दाने लिए थे साथियों वो भी हम रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए मूंगफली के दाने रोस्ट करके हमने उसके ये निकाल लिए हैं, छिक्कल हटा दिया है, गूदी गूदी उसकी रख ली। मखाना, काजू, मूंगफली के दाने, ये सारी चीज़ें हमने रोस्ट कर ली, इनको एक साइड में रख देंगे साथियों। अब कढ़ाई गरम करेंगे फिर से और उसमें ये देसी घी जो हमने लिया था गाय का वो इसमें डाल देंगे। आपके पास जो भी देसी घी हो इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं है तो आप रिफाइंड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस आटे को जो हमने 500 ग्राम आटा लिया है उसको हम भूनेंगे। इस आटे को इस देसी घी में हम भूनेंगे और इसको तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से खुशबू अच्छी सी बढ़िया से नहीं आने लगेगी और ये आटा अच्छे से पक नहीं जाएगा। ये ध्यान रखिएगा। इसको बस ऐसे चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं इसको, नहीं तो ये फिर जल जाएगा। इसको प्रॉपर चलाते रहेंगे, इसका कलर चेंज होगा, आटे का गोल्डन कलर हो जाएगा साथियों, गोल्डन कलर में आटा आ जाएगा और इसकी महक बहुत ज़बरदस्त आएगी, बहुत अच्छी महक आने लगेगी। तीसरा ये है कि आप इसको आटे को खा के थोड़ा सा चेक कर सकते हैं कि आटा पका है या नहीं, क्योंकि आटे को पकाना बहुत ज़रूरी है। इसको इस तरीके से चलाते रहिए, खुशबू आएगी, आपको पता चल जाएगा कि आटा पक गया है प्रॉपर। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, ये भी ध्यान रखना है। ये देखिए चलाते रहें ताकि कढ़ाई में नीचे एक जगह से जले ना, प्रॉपर पके पूरा आटा। चला चला के इस तरीके से इसको कलछल से पकाएंगे बढ़िया से। और अगर इसके फुटके बनते हैं तो उसको कलछल से फोड़ देंगे, बराबर करते रहेंगे और ये बहुत अच्छा पक जाएगा साथियों आटा। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए इससे खुशबू आने लगी है, पक गया है आटा। अब इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगा। ये देखिए बहुत अच्छी साथियों इससे आटे से खुशबू आ रही है, बहुत बढ़िया पक गया है ये आटा। इसका कलर भी देखिए चेंज हो गया है। ये दो तीन चीज़ें हैं, ये विशेष ध्यान रखिए। अब ये जो हमने तिल लिए थे इनको भी हम भून लेंगे।
तिल भी ये चट, चटक जाएंगे तो समझ लीजिए भून गए हैं। इनका साइज़ मोटा हो जाएगा, ये फूल जाएंगे। तिल पहले चिपटे रहते हैं, उसके बाद में जब ये पक जाते हैं तो ये सारे तिल फूल जाते हैं और ये भी इसी आटे में डाल देंगे। देखिए साथियों, इसमें कितनी सामग्री पड़ती है और कितना टेस्टी बनेंगे ये लड्डू, बहुत अच्छे बनते हैं। गैस फिर ऑन करेंगे, फिर कढ़ाई रखेंगे साथियों, उसी कढ़ाई का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसमें हम आपको दिखाएंगे कि गुड़ कैसे साफ़ करेंगे। गुड़ की भी सफाई होती है, ये पांचवी टिप्स है, ये ध्यान रखिए। गुड़ साफ़ करने का तरीका कि गुड़ की सफाई कैसे करेंगे। पानी हमने इसमें डाला है, पानी खौलने देंगे और ये जो गुड़ हमने 200 ग्राम लिया था इसमें डाल देंगे पानी में और इसको इस तरीके से देखिए चलाएंगे। इस तरीके से चला चला के इस सारे गुड़ को पिघलाएंगे, इसमें पिघल जाएगा ये गुड़। ये देखिए पिघल रहा है, ये देखिए गुड़ पिघल गया इसमें पानी में। और इसको अब हम एक छन्नी से छान लेंगे। एक बाउल नीचे रखेंगे, ऊपर छन्नी रखेंगे और इसको छान देंगे। अब ये सारी गंदगी जो गुड़ की है वो इसमें निकल गई है। ये देखिए, ये देखिए गंदगी निकली है गुड़ की। ये गुड़ साफ करने का तरीका साथियों आपको ने बताया, बहुत ही आसान तरीका है और ये प्योर निकल आया गुड़। अब हम इसमें इस गुड़ को इस्तेमाल करेंगे। फिर से गड़ा कढ़ाई रखेंगे गैस पे और ये गुड़ का पानी जो बना लिया था मैंने, इसको इसमें डालेंगे। अब इसको हम पकाएंगे, इसकी चाशनी तैयार करेंगे साथियों। जब तक ये गुड़ गर्म हो रहा, चाशनी बन रही, तब तक इधर जो हमने मेवा लिए थे, भून के रखे थे, काजू, बादाम और मखाने, ये सब हम इनको काट लेंगे, बारीक बारीक काट लेंगे तब तक, जब तक उधर गुड़ की चाशनी तैयार हो रही है। ये देखिए सारी चीज़ें मैंने काट ली हैं। मूंगफली के दाने भी साफ़ कर लिए थे, बादाम भी मैंने काट लिए हैं, पिस्ता भी काट लिया है, काजू भी काट लिया है, मखाना भी काट लिए। अब इधर ये देखिए चाशनी लगभग तैयार है। और इसकी चाशनी दोस्तों बहुत हार्ड नहीं करेंगे, लाइट ही चाशनी रखते हैं इसकी। अभी मैं बताऊंगा आपको, एक तार वाली रखेंगे इसकी चाशनी, एक तार वाली रखेंगे, बहुत टाइट नहीं करनी होती। aate ke laddu, ये भी एक टिप्स है, ये ध्यान रखिएगा। aate ke laddu जब बनाते हैं तो उसकी चाशनी बहुत हार्ड नहीं करते हैं। ये देखिए चेक करेंगे, एक तार बनने लगेगा तो इसको जो है कर देंगे। लगभग ये चाशनी आ गई है, तैयार हो गई है। थोड़ा सा और इसको चलाएंगे।
और इसका देखो गुड़ दो, दोस्तों बहुत साफ हो गया है, बहुत बढ़िया, इसका कलर कितना बढ़िया है। ये देखिए चाशनी तैयार है। अभी साथियों जो आटा भून के रखा था ये इसमें अब डाल देंगे। अब सारी सामग्री इसमें साथियों डालनी है जो हमने तैयार की है, सब इसमें डाल देंगे। बस आप देखते रहिए, बहुत अच्छे लड्डू बन के तैयार होने वाले हैं। और बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं साथियों। ये देखिए सारी मेवा इसमें डाल दी। सर्दियों की बिल्कुल जड़ी बूटी तैयार हो रही है बन करके। कड़ाके की ठंड में और ये लड्डू खाए, ये चाहे सफ़र में ले जाइए, चाहे ऑफिस में ले जाइए, चाहे स्कूल में बच्चों को दीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। सौंठ इसमें जो डालेंगे वो तो बहुत बढ़िया कमाल करती है, उसका तो कमाल ही अलग है। ये देखिए सौंठ हमने अब इसमें डाल दी। सफ़र के लिए तो बहुत अच्छे। आप बाहर खेतों में कहीं काम करने जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, आप ले करके जाइए और खाइए। कई दिनों तक आप हफ्तों इनको रख करके खा सकते हैं, कुछ इसमें नहीं ख़राब होने वाला। ये देखिए अब सारा इसमें मिक्स करेंगे साथियों, सारी सामग्री एक में मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए मखाने आप चाहें तो और छोटे-छोटे पीस कर दें, कर सकते हैं आप, लेकिन मैंने बड़े रखे हैं, बच्चों को पसंद आता है, वो मखाना निकाल के लड्डू से खाते हैं, काजू निकाल के खाते हैं, इसलिए थोड़ा सा मैंने बड़े-बड़े पीस रखे हैं। ये देखिए इस तरीके से इसके लड्डू अब बनाना शुरू कर दिए। हाथ में थोड़ा सा पानी लेंगे और ये लड्डू बनाना स्टार्ट। ये देखिए आप लड्डू अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं, छोटे बड़े या जैसे आप चाहते हो उस साइज़ में लड्डू ये आप रख सकते हैं। हम मीडियम साइज़ में बना रहे हैं, ना ही बड़े हैं ना ही छोटे, मीडियम साइज़ के लड्डू बना रहे हैं। ये देखिए है बहुत ज़बरदस्त लड्डू साथियों, मुंह में पानी आ रहा है, मैं बता नहीं सकता आपको। बहुत अच्छे लड्डू बन रहे हैं और बहुत ही आसान है बनाना साथियों। आप अपने घर में इस तरीके से बनाएं, बहुत ही आसान तरीका है। ये देखिए इस तरीके से सारे लड्डू बनाकर तैयार करने हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कितने अच्छे लड्डू बनते हैं। सर्दियों की बिल्कुल जड़ी बूटी है साथियों ये। ये देखिए आप दोनों हाथों से भी बना सकते हैं, दोनों हाथों से बनाइए आराम से, छोटे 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 छोटे। और आप ये गोल ना करके लंबे भी कर सकते हैं, उस तरीके से भी बन जाएंगे। आप जिस शेप में चाहें उस शेप में इनको बना सकते हैं।
पिड़िया टाइप से बन जाते हैं, पिड़िया टाइप से भी बन जाते हैं, गोल भी बन जाते हैं। आप इसको चाहें तो आप इसको थोड़ा सा जमा के भी बर्फ़ी स्टाइल में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज ये गोल बनाऊंगा, दिखा रहा हूँ आपको बना करके। दूसरे तरीके के अगले दिन बना के दिखाऊंगा। कई तरीके से साथियों लड्डू ये बन जाते हैं। ये देखिए सारे इस तरीके से एक एक करके ये सारे लड्डू बना लेंगे। ये देखिए साथियों, मेरे ये लड्डू बन करके तैयार हो गए हैं और बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही लाजवाब लड्डू बने हैं साथियों। बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। आप इनको अपने घर में इस तरीके से बनाएं और सभी को खिलाएं। तो साथियों, ये मेरा बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट करें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।